सावन का महीना चल रहा है और मैं बहुत सो भागेशाली समझती हूँ कि हमें आज यहां मौका मिला आरती में उपस्तित होने का आरती अटेंट करने का और बहुत ही बड़िया दर्शन हुए यहां पे और उमीद करूंगी भगवान शिव इसी तरह से हमें हर वर्ष बुलाते रहें और हर वर्ष हमें मौका मिले उनके दर्शन करने का बहुत ही बड़िया दर्शन हुए शिव के पास आके वैसे भी ऐसे लगता है किसी जननत में आ गए और आप सोहें अपने आपको उस शिव के साथ जोड़ के एक बार ही देखिए तो जो आनन्द इसमें आता है वो किसी चीज में नहीं आता है मुझे बहुत अच्छा लगा बाबै क्या में हमारे पर इतनी बड़ी कृपा हुई साय इस में कभी सोच भी नहीं सकती थी कि में यहां तक आऊंगी हर साल में बहुत अर्जी लगाई बावा मुझे कब बुलाएंगे, बावा मुझे कब बुलाएंगे, आज उन्होंने मरी सारी इच्छा हैं पूरी कर दो, इसके बाद आप कुछ देखने की इच्छा नहीं है, इतना रोमांचक और सब कुछ की बता नहीं सकते हैं, हर इंसान यहां पहुंचना बहुत पोसिव कर रहे थे और इस साल भी हर जगे जगे पर आप देखेंगे कि कितने बढ़िया से इन्होंने चीजे अरेंच कर रखी हैं, तो यह यात्रियों के लिए बहुत ही अच्छी चीज है, लोग बहुत अच्छे हैं, सब हैलफूल है, बस सबका बहुत बहुत धन्यवाद, सबका मैं आए जहां पर फर्स टाइम आया हूँ, और जहां पर आकर ऐसा मैसूस हो रहा गई, जहां मैं स्वर्ग में आ गया हूँ, ऐसे तो पहले भी बोलते हैं कि किश्मीर जो है दर्ती का स्वर्ग है, तो आज यह मैसूस किया जहां आकर, कि यह दर्ती का स्वर्ग है, और यह मुक्शिधाम है इसलिए आप सभी जो पूरे बारतवासियों से गोजार्श करता हूं कि बिंती करता हूं कि आप जहां आये हमारी कुष्明 में आये जहां पर आकर देखिये किसा वेलकम होता है किईशा जहां जहां की तहजीब है, यह हमारी तहजीब है, यह जमू किश्मीर की तहजीब है, कि कैसे वेलकम करते हैं जहां पर, जहां आकर ऐसा महसूस होता है कि जहां अभी जाने का दिल नहीं हमारा कर रहा है.